आपके पास vivo y20 series का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप स्टोरेज मैनेज कैसे कर सकते हैं, स्टोरेज क्लीन कैसे कर सकते हैं, तो इसके लिए आप यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे, स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको रैम एंड स्टोरेज स्पेस का ऑप्शन मिलेगा, क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे आपके सिस्टम ने कितना जीबी स्टोरेज ले रखा है एप्लीकेशन ने, ये आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, स्क्रॉल करके देख लेंगे। और यहाँ पे टोटल और कितना बचा है ये भी आपको देखने को मिल जाएगा। टोटल सिक्सटी फोर जी बी है, जिसमें से उन्नीस जी बी आपका बचा हुआ है। Manage storage पे क्लिक कर लेंगे, इसके बाद रिव्यू, और यहाँ पे एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि देख सकते हैं कि यहाँ पे इस एप्लीकेशन ने इतना एम बी यूज़ कर रखा है, ये सारा स्टोरेज है। तो ऐसे करके आप यहाँ पे क्लीन अप पे क्लिक कर लेंगे, क्लीन अप कर लेंगे। इसका स्पेस क्लीन हो गया। स्पेस क्लीन होने के बाद आप यहाँ पे बैक कर लेंगे। अब एप्लीकेशन डिलीट नहीं होगी वहाँ से, खाली स्पेस क्लीन होगा। अब आपको यहाँ पे चले जाना है फाइल पे, या फिर आपको एक आई मैनेजर का ऑप्शन देखने को मिलता है, आई मैनेजर पे क्लिक कर लेंगे। किसी भी ऑप्शन पे जा सकते हैं आप, एग्री कर लेंगे, फर्स्ट टाइम ओपन कर रहे हैं तो अलाउ कर देंगे। स्पेस क्लीन अप पे क्लिक करना है, एग्री कर लेना है। तो यहाँ पे फ़ोन का स्टोरेज आपको देखने को मिल जाता है, अवेलेबल स्टोरेज फोर्टी फोर जी बी और सिक्सटी फोर जी बी में से इतना जी बी है। यहाँ पे व्हाट्सअप क्लीन कर सकते हैं, यहाँ पे फ़ोटोज़ का ऑप्शन है, फ़ोटोज़ जो डुप्लीकेट हैं, सिमिलर है, वो आपको शो हो जाएगा। तो जो आपको डिलीट करना है उसे आप क्लिक कर लेंगे, डिलीट कर देंगे। कुछ इस टाइप से आप यहाँ पे इसको देख सकते हैं, ऐसे करके सिलेक्ट कर लेंगे, डिलीट कर देंगे। इसी तरह से आपका ऑडियो है, वीडियो है, डुप्लीकेट फाइल है, सबको ऐसे करके सेलेक्ट कर लेना है और जो आपके काम का नहीं है उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे एक एक करके और यहाँ पे डिलीट कर देना है। ठीक है, ये पूरा ऐसे करके आप देख लेंगे वन बाय वन। और लार्ज फाइल क्लीनअप पे क्लिक करेंगे, कोई लार्ज फाइल होगी वो यहाँ पे शो हो जाएगी। और ऐप क्लीनअप पे जाना है आपको, और जिस एप्लीकेशन को आप यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं उसको रिमूव कर लेंगे। ठीक है, अनइंस्टॉलेशन पे क्लिक करना है, एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लेनी है, जो आपके काम की नहीं है, बिल्कुल यूज़ नहीं करते हैं, उस उसको आप ऐसे सेलेक्ट कर लेंगे और अनइंस्टॉल कर देंगे। तो देख सकते हैं ग्यारह जी बी से ऊपर आपका यहाँ पे स्पेस मिल जाएगा आपको।
तो यहाँ पे ये अनइंस्टॉल हो गया है। इसके बाद यहाँ पे बैक कर लेंगे। और अगर यहाँ पे आ, कोई एप्लीकेशन ऐसी है जो अनइंस्टॉल नहीं हो पा रही है, लाइक आपका फ़ोटोज़ हो गया या कुछ भी, तो आप इस पर क्लिक कर लेंगे, ऐप इन्फो पे क्लिक कर लेंगे। अगर यहाँ से ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप बाहर से चले जाएंगे, जैसे कि कोई भी एक एप्लीकेशन रैंडमली पिक कर लेंगे।
क्या लिखे हो? कहाँ से लिखे हो?
ऐप इन्फो पे क्लिक किया और यहाँ पे स्टोरेज एंड कैच पे क्लिक कर लेंगे, क्लियर कैच कर देंगे।
नीचे उठा के कहाँ से
ठीक है, अब क्लियर स्टोरेज नहीं करना है, अदरवाइज़ यहाँ पे आपका डेटा डिलीट हो सकता है।
इसे क्या है ना? कुछ भी नहीं करे हो।
क्लियर स्टोरेज किसी किसी एप्लीकेशन को कर सकते हैं, सबको नहीं कर सकते। इसके बाद वापस से उसी ऑप्शन पे जाएंगे, बैक कर लेंगे। ठीक है, क्लीन अप ऑल पे क्लिक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं स्पेस आपका इंक्रीज हो गया है। बैक कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी स्कैन कर लेंगे
कंट्रोल क्या? ड्रॉवर।
और बैक कर लेंगे। इसके बाद आपको ऑप्टिमाइज पे क्लिक कर देना है। डन। ठीक है, ये सारा हो गया है। इसके बाद आपको बैक चले जाना है और यहाँ पे रिसेंटली डिलीटेड में कोई फाइल वगैरह है या फिर आपका यहाँ पे फाइल मैनेजर में चेकआउट कर लेंगे। थ्री डॉट पे जाके ट्रैश वगैरह में कोई फाइल पड़ी है तो उसको आप यहाँ से डिलीट कर लेंगे, तो भी आपका जो स्टोरेज है वो इंक्रीज़ हो जाता है। तो इस टाइप से आप अपनी प्रॉब्लम को फिक्स कर लेंगे, स्टोरेज इंक्रीज़ कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।